Hello friends, welcome back on my channel power of knowledge. हम लोग पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ बिजनेस स्टडीज़ का first chapter Nature And Significance Of Management. तो आज हम लोग पढ़ेंगे Functions Of Management. तो मैनेजमेंट के यहाँ पे फाइव फंक्शन होते हैं, जो कॉमन बेसिक फंक्शन होते हैं वो फाइव होते हैं। तो उसमें हम फर्स्ट पढ़ेंगे प्लानिंग। प्लानिंग जो है वो क्या है, फर्स्ट फंक्शन है मैनेजमेंट का। मैनेजमेंट में सबसे पहले अगर आप करेंगे तो क्या करेंगे, प्लानिंग करेंगे। और प्लानिंग क्या है, बेस है ऑल अदर फंक्शन। जितने भी सारे फंक्शंस हम पढ़ेंगे प्लानिंग के बाद, Organising, Staffing, Directing, कंट्रोलिंग, ये सब फंक्शंस के बेस है प्लानिंग, है ना। तो प्लानिंग क्या है, फर्स्ट फंक्शन है और it is the base of all other function. हम कह सकते हैं यहाँ पे अगर प्लानिंग ही नहीं होगी तो बाकी सब कैसे होगा। बिना प्लानिंग के हम कैसे Organising कर लेंगे, बिना प्लानिंग के हम कैसे Staffing कर लेंगे, है ना। तो सबसे पहले हमें प्लानिंग करनी पड़ती है। तो प्लानिंग में क्या चीज़ होती है, डिसाइडिंग इन एडवांस। हमें एडवांस में डिसाइड करना पड़ता है कि what to do, how to do, when to do, who is going to do it. यानी कि प्लान करना पड़ता है हमें पहले से कि हमें, हम क्या करने जा रहे हैं और कब करना है, हमें कैसे करना है और उस काम को कौन करेगा। हम क्या काम करने जा रहे हैं, कब करना है, कैसे करना है, उस काम को कौन करेगा। तो ये सारे जो क्वेश्चंस होते हैं वो प्लानिंग के होते हैं। तो प्लान जब भी कोई इंसान करता है अपने ऑर्गेनाइजेशन में तो वो प्लानिंग में ये सारी चीज़ें पहले दिमाग में सोचता है, उसके दिमाग में ये सारी चीज़ें आती हैं, उसके अकॉर्डिंग वो प्लान करता है। तो प्लानिंग क्या है, it bridges the gap between where we stand today and where we want to go. एक तरह का आप कह सकते हैं प्लानिंग क्या है, ब्रिज है। ब्रिज क्या करता है, पुल क्या करता है, दो रास्तों को जोड़ता है, दो जगह को जोड़ता है, है ना। तो ये प्लानिंग भी क्या करता है, सेम उसी तरह से काम करता है कि अभी हम कहाँ खड़े हैं और हमें कहाँ जाना है, तो उसका ये ब्रिज है। अगर हम प्लान करेंगे तभी हम, अ, उसके अकॉर्डिंग चल सकते हैं कि अभी हम जहाँ पे खड़े हैं और हम प्लान कर रहे हैं कि हमें कल वहाँ पे पहुँचना है। अभी हम हमारी ऑर्गेनाइजेशन हम स्टार्ट कर रहे हैं और कल हमें इतना टर्नओवर हमारी ऑर्गेनाइजेशन में हो जाना चाहिए। तो ये प्लानिंग हम करते हैं पहले से ही। तो ये bridges the gap between where we stand today, आज हम कहाँ खड़े हैं और where we want to reach, हम कल कहाँ पहुँचेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं मैनेजमेंट का। प्लानिंग के बाद मतलब जो फंक्शन है, नेक्स्ट फंक्शन है Organising. प्लानिंग के बाद आता है हमारा ऑर्गेनाइज। हम जब प्लान करेंगे उसके बाद ही हम सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर Staffing करेंगे। तो प्लानिंग समझ लेते हैं पहले, यहाँ समझ लेते हैं हम। To organise the activities and establishing an organisation structure to execute the plan.
अब हमें प्लानिंग के बाद ऑर्गेनाइज करनी पड़ेगी अपने ऑर्गेनाइजेशन में सारी एक्टिविटीज़, इस्टेब्लिश करना पड़ेगा ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर। किसके लिए? जो हमने प्लानिंग की थी उसको जब हम एग्जीक्यूट करेंगे, तो एग्जीक्यूट कहाँ करेंगे? जब हम ऑर्गेनाइजेशन को ऑर्गेनाइज कर लेंगे, सारी एक्टिविटीज़ को ऑर्गेनाइज कर लेंगे, इस्टेब्लिश कर लेंगे एक ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर, उसके बाद हम उस प्लानिंग को एग्जीक्यूट करेंगे। तो Organising में क्या होता है? Deciding the framework of working. हम डिसाइड करते हैं कि कैसा हमारा ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए, पूरा उसका ढांचा जो है वो हम डिसाइड करते हैं कि जहाँ पर हम काम करने जा रहे हैं, जिस ऑर्गेनाइजेशन में हम काम करेंगे वो कैसी हो, यानी कि हाउ मैनी यूनिट्स, वहाँ पे कितने यूनिट्स हो, कितने सब यूनिट्स हो, कितने डिपार्टमेंट हो, है ना। तो पहले से हमें पता होना चाहिए कि कितने यूनिट्स होंगे, कितने सब यूनिट्स होंगे, कितने डिपार्टमेंट होंगे, कितने सब डिपार्टमेंट होंगे, कितनी पोस्ट होंगी उस डिपार्टमेंट में, कितने डेजिग्नेशन होंगे उस डिपार्टमेंट में। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें हमें डिसाइड करनी होगी, सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज करनी होंगी। काम जब जहाँ पे हम काम करने जा रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन में, उस ऑर्गेनाइजेशन का जो है पूरा हमें ढांचा तैयार करना पड़ेगा। फिर how to distribute the authority and responsibility among different people. उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा कि ऑर्गेनाइजेशन में Organising क्या करना पड़ेगा कि डिस्ट्रीब्यूट कैसे हम अपनी अथॉरिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी अलग अलग लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करें। जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में लोग एम्प्लॉयज़ हैं, वर्कर्स हैं, मैनेजर हैं, जॉब कर रहे हैं, तो उनको क्या क्या हम लोग जॉब दें उनकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होनी चाहिए, उनकी अथॉरिटी क्या होनी चाहिए, उनके पास कितनी पावर होनी चाहिए डिसीजंस लेने की, कितनी जिम्मेदारियाँ होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें हम ऑर्गेनाइज करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आ जाता है हमारा Staffing. अब हमने ऑर्गेनाइज कर लिया सारी चीज़ें, हमने प्लान प्लानिंग के बाद जो है Organising कर ली कि कितने यूनिट्स हैं, कितने सब डिपार्टमेंट हो, किसकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी। उसके बाद हम करेंगे Staffing. Staffing, स्टाफ से ही समझ में आ रहा है, Staffing में स्टाफ यानी कि यहाँ पे हम स्टाफ को रखते हैं अपने ऑर्गेनाइजेशन में। प्लानिंग कर ली, Organising कर ली, उसके बाद अब बारी आ जाती है थर्ड स्टेप की, Staffing. तो Staffing क्या है, द थर्ड स्टेप होता है और फंक्शन कह सकते हैं मैनेजर का। जो भी मैनेजर होता है प्लानिंग और Organising के बाद Staffing करता है। इसमें क्या करेगा वो, रिक्रूट करेगा एम्प्लॉयज़ को, वर्कर्स को, उनको सेलेक्ट करेगा, उनकी अपॉइंटिंग करेगा एम्प्लॉयज़ को, उनको ड्यूटीज़ देगा, है ना, उनके कॉर्डियल रिलेशन मेंटेन करेगा, उनकी जो प्रॉब्लम होगी उनका ध्यान रखेगा। तो ये सारा काम होता है Staffing में, यानी कि रिक्रूट करना। हम बाहर से किसी को अपने ऑर्गेनाइजेशन में रिक्रूट कर रहे हैं, अपने हमने वैकेंसी निकाली जॉब पर, तो इस डिपार्टमेंट में इतनी इतनी वैकेंसियाँ हैं, तो हमने एक एडवर्टाइजमेंट के थ्रू या और ज़रिए के थ्रू हमने एडवर्टाइजमेंट कर दिया, न्यूज़पेपर के थ्रू, है ना। तो इस तरह से हम लोगों ने एडवर्टाइजमेंट निकाल दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, रिक्रूट कर रिक्रूट करने के बाद फिर हम हमारे पास जो है लोग आएंगे, फिर हम उनको सिलेक्ट करेंगे, उनका इंटरव्यू लेंगे, उनका एग्ज़ाम कराएंगे, उनको सिलेक्ट करेंगे। और जो हमारे काम के लोग होंगे, हमारे क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो हमें समझ में आ रहे हैं और काम के अकॉर्डिंग समझ में आ रहे हैं, उनको रख लेंगे, बाकी को हम हटा देंगे। तो उसके बाद हम उनको अपॉइंटमेंट लेटर दे देंगे, उनके बाद उनकी ड्यूटी बता देंगे कि आपकी ये ये ड्यूटी है। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट Staffing में ही फिर हम क्या करेंगे, ट्रेनिंग करवाएंगे अपने एम्प्लॉयज़ का, वर्कर का, उनका डेवलपमेंट करेंगे हम, उनकी सैलरी डिसाइड करेंगे, उनके काम की और क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग क्या होनी चाहिए, उनका बीच बीच में प्रमोशन करते रहेंगे, सैलरी उनकी मेंटेन करते रहेंगे, उनका पर्सनल रिकॉर्ड है वो मेंटेन करते रहेंगे एम्प्लॉयज़ का कि क्या परफॉर्मेंस चल रही है, एम्प्लॉयज़ क्या काम कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग उनका प्रमोशन करना है कि नहीं करना है, उनकी सैलरी में सैलरी जो है इंक्रीज़ करनी है कि नहीं करनी है, और बीच बीच में उनको ट्रेनिंग की ज़रूरत है तो ट्रेनिंग भी करवाते रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें होती हैं हमारी Staffing में। अब जब हमने Staffing कर ली है, लोगों को अपॉइंट कर लिया है, रख लिया है, सब कुछ कर लिया है, ट्रेन भी कर दिया है, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप करेंगे Directing. Directing जो है फोर्थ स्टेप होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, गिविंग डायरेक्शन और instruction to employees and get work done by motivating them, supervising the activities of employees, communicating with them. यहाँ पे हम डायरेक्शन देंगे। अब लोग हमारे यहाँ काम कर रहे हैं, उनको हम डायरेक्शन देंगे और इंस्ट्रक्शन देंगे आपको कैसे कैसे क्या काम करना है, और उनको बीच बीच में मोटिवेट करते रहेंगे जिससे कि वो अपना काम अच्छे ढंग से कर पाएँ, और उनको सुपरवाइजिंग भी करते रहेंगे उनके ऊपर कि वो क्या काम कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, उनको कोई प्रॉब्लम तो नहीं है या फिर ज़्यादा वेस्ट तो नहीं कर रहे हैं वो मटेरियल्स। तो ये सारी चीज़ें हम चेक करते रहेंगे एम्प्लॉयज़ की, बीच बीच में उनसे बात करेंगे, उनकी प्रॉब्लम्स को सुनेंगे, उनको मोटिवेट भी करते रहेंगे जिससे वो और अच्छे से काम कर पाएँ। तो Directing क्या है, it includes supervising, motivating, communicating and leadership. ये सारी चीज़ें आ जाती हैं Directing में। हम सुपरवाइज कर रहे हैं, उन्हें देख रहे हैं, उनके ऊपर निगरानी रख रहे हैं और उनको बीच बीच में मोटिवेट कर रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं, कम्युनिकेशन कर रहे हैं, और लीडरशिप यानी कि जब हम डायरेक्शन दे रहे हैं तो हम क्या हुए, लीडर हुए। लीडर हुए तो यानी कि हम लीड कर रहे हैं अपने एम्प्लॉयज़ को, अपने वर्कर को कि किस तरह से काम करना है, किस डायरेक्शन दे रहे हैं उनको, उनको इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं कि आपको कैसे काम करना है। और लीडर ही जो होता है वो मोटिवेट करता है अपने एम्प्लॉयज़ को, तो मोटिवेट भी करते रहना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें आ जाती हैं Directing. Directing से ही निकल के आ रहा है डायरेक्शन देना। अब नेक्स्ट जो लास्ट स्टेप है हमारा फंक्शन है मैनेजमेंट का, वो है कंट्रोलिंग। तो कंट्रोलिंग देख लेते हैं हम यहाँ पे।
ये रहा हमारा कंट्रोलिंग, ये सबसे लास्ट में होता है। अब सारी चीज़ें हमने कर ली है, डायरेक्शन भी दे दिया है, तो it is the last function of manager. यहाँ पे क्या होता है, जो मैनेजर्स होते हैं वो try to match actual performance with planned performance. जो मैनेजर होते हैं वो अब क्या करेंगे, बैठ के ट्राई करेंगे कि जो हमने प्लानिंग की थी कि ऐसा ऐसा हमारा परफॉर्मेंस होनी चाहिए, इतना टर्नओवर होना चाहिए और इतना जो हमारा पैसा लगा है ऑर्गेनाइजेशन में, फिक्स्ड एसेट्स में या रॉ मटेरियल्स में, तो अब कुछ बचा तो नहीं है, ये सारा लग गया। जो भी उनने प्लानिंग की थी उसको वो मैच करेंगे एक्चुअल परफॉर्मेंस से। यानी कि अब जो वर्कर्स ने सारा काम किया है, जो रिजल्ट निकल के आया है, उस रिजल्ट को वो एक्चुअल जो प्लान किया था, उन्होंने प्लानिंग की थी, इस हिसाब से होना चाहिए, उससे वो मैच करेंगे कि हुआ इस हिसाब से, जिस हिसाब से हमने प्लानिंग की थी उस हिसाब से सारा काम हुआ है कि नहीं हुआ है। If there is a no match between both, अगर इन दोनों में कोई मैच नहीं होता है एक्चुअल और प्लान परफॉर्मेंस में, जो हमने सोचा था, प्लान किया था और जो एक्चुअल में काम हुआ है, उन दोनों में अगर मैच नहीं होता है, अगर हमने जो प्लान किया था उससे कम काम हुआ है, एक्चुअल में जो कम काम हुआ है, जो हमने प्लानिंग की थी इस हिसाब से काम होना चाहिए, तो अगर मैच नहीं होता है, कम होता है, तो क्या होगा, manager try to find out the reasons of deviation and suggest corrective measures. तो मैनेजर क्या करेंगे, आ, कोशिश करेंगे कि रीजंस ढूंढें कि ऐसा क्यों हुआ और फिर उसको करेक्ट करने की कोशिश करेंगे कि अब ये दोबारा आगे ना हो। उसका रीज़न ढूंढेंगे, फाइंड आउट करेंगे कहाँ कमी रह गई थी, क्यों ऐसा हुआ कि जो हमने प्लानिंग की थी उस हिसाब से काम नहीं हो पाया है, एक्चुअल परफॉर्मेंस है उस हिसाब से कम हुई है। ऑर्गेनाइजेशन में जो सेलिंग है या फिर प्रोडक्शन का काम है या फिर परचेजिंग का काम है, ऐसा क्यों हुआ है, कोई भी काम है तो क्यों हुआ है, कम क्यों हुआ है, एक्चुअल जो है आ, क्या रीज़न है उसका, क्या कारण है, उसको वो कोशिश करेंगे सॉल्व करने की, फिर आगे ऐसा ना हो। उसके बाद ऐसे ही ये साइकिल चलती रहेगी, ये रुकेगी नहीं जब तक हमारा ऑर्गेनाइजेशन का ऑब्जेक्टिव पूरा नहीं हो जाता। तो ये कंट्रोलिंग जो हो गया लास्ट फंक्शन। तो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, देखेंगे कोऑर्डिनेशन के बारे में पढ़ेंगे, कोऑर्डिनेशन के फंक्शन पढ़ेंगे। तो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में, जिससे उनको भी हेल्प हो सके। और अगर आप नोट करना चाहते हैं तो नोट भी कर सकते हैं और एक एक टॉपिक वाइज आप नोट करते रहिए रजिस्टर और पेन लेके। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching my channel power of knowledge.